So Hello Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने मॉबाइल को अगर रिसेट करना चाहूँ, तो उसे आप रिसेट कैसे करेंगे, तो बिल्कुल वीडियो में पूरा जो है एंड तक बने रहना अगर आप अपने मॉबाइल को रिसेट करना चाहते हो, तो देखिए हम बिल्कुल आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, तो उसके रहे आपको क्या करना है, सिंपली से सबसे पहले आपको अपने मॉबाइल के सेटिंग में चले जाना है, ये देखिए हमारा सेटिंग यहाँ पर है, सिंपली साब को आपिन करना है, और आपिन करने के बाद, जब आप इस पे click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरा का interface आएगा अब यहाँ पर आपको factory data receipt पे click करना है click करने के बाद simply से आपको यहाले option पे click करना है reset phone चले हम इस पे click करेंगे जब आप इस पे click करेंगे तो आपसे कहा जाएगा कि confirm your pattern यानि कि आपको अपना lock डालना है तो इस तरह से जब आप lock डालेंगे तो यहाँ पर simply से आपको कुछ इस तरह का option दिखेगा अब आपको यहाँ पर जो है erase everything पर click करना है जब आप erase everything पर click करेंगे तो इस तरह से आपका जो mobile है वो factory data reset हो जाएगा इसका ठेक है देखिए reset होने के बाद यह फिर से open हो जाएगा तो इस तरह से आप अपने mobile को reset कर सकते हैं देखिए यह erase कुछ इस तरह से जो erase हो रहा है और यह फिर से कुछ इस तरह से open हो जाएगा तो देखिए जब आप अपने mobile को research करते हैं तो यह जो है on नहीं होता है ठेका जल्दी on नहीं होता है काफी समय लग जाता है इसमें तो ऐसे में अगर आपका phone जल्दी on नहीं होता है तो आपको करना क्या है कि आपको जो है एक बार battery को खोल लेना है फिर से लगाना है और फिर से आपको अपने mobile को switch on करना है जब आप इस तरह से करेंगे तो इस तरह का problem आपके पास नहीं आएंगे और आपका mobile जल्द ही खुल जाएगा आपको प्रोसेस complete करके आपका mobile फिर से जो है आप चला पाएंगे ठेक है तो फ्रेंड थेंक्यू आज की इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और जो है इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी सेर करना सुफेंड थेंक्यू